हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि एप्पल अपने iPhone को इतने ज़्यादा अपडेट्स क्यों देता है। सो video एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर एप्पल के अपडेट से रिलेटेड, एप्पल की न्यूज़, iPhone की सेल से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती हैं। तो यहाँ पे हम सभी लोग जानते हैं कि एप्पल अपने iPhone को कम से कम पाँच साल तक अपडेट देता है और कई लोग इस चीज़ के सपोर्ट में कि बहुत ही अच्छी चीज़ है, इतने साल तक, इतने टाइम तक हमको अपडेट मिलते रहते हैं। और कई लोग बहुत ही दुखी रहते हैं कि हर दो महीने में क्या झंझट हो गया एप्पल का, मतलब हर दो महीने अपने फ़ोन को अपडेट करो। मैंने कई बार देखा है कई लोग इस चीज़ से बहुत दुखी रहते हैं कि हर दो महीने में कौन फ़ोन अपडेट करता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि एप्पल ऐसा क्यों करता है। इसकी जो दो ही चीज़ें हैं मुझे समझ में आती हैं और दो ही बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं, मुझे लगता है इसी वजह से एप्पल ऐसा करता है। पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि आज के टाइम पे आप सभी लोग जानते हैं हैकर्स कितने ज़्यादा स्मार्ट होते जा रहे हैं और नई नई जो है चीज़ें हैक होती रही, किसी का ट्विटर अकाउंट हैक हो जाता है, किसी का कुछ, किसी का कुछ। आजकल जानते हैं आप लोग कितनी मतलब जैसे जैसे प्राइवेसी बढ़ती जा रही है, सिक्योरिटी भी बढ़ा रही हैं कंपनियां, वैसे वैसे हैकर भी स्मार्ट होते जा रहे हैं। यहाँ पे हम बात करें अगर एप्पल की तो हर दो महीने में एक ना एक अपडेट जो है iPhone के लिए आ ही जाता है, अगर उसको पाँच साल पूरे नहीं हुए। लेकिन यहाँ पे iPhone 6s को तो सात साल हो गए, लेकिन फिर भी अपडेट आ रहा है, वो हम बात रखते हैं साइड में। यहाँ पे हर दो महीने में अपडेट इसलिए आ जाता है कि आपकी जो, आपका जो डाटा है, आपकी प्राइवेसी है, उसका ख्याल रखता है एप्पल। आप इतने ज़्यादा पैसे देकर अपने iPhone को ख़रीदते हो तो एप्पल का भी फ़र्ज़ बनता है कि उसकी जो सिक्योरिटी है, उसकी प्राइवेसी, उसका जो डाटा है आप उसके कस्टमर का, वो हिसाब से रहे, सही तरीके से रहे। तो आपने बहुत ही कम ऐसे केस सुने होंगे कि जो है किसी का iPhone हैक हो गया। बहुत ही आसान नहीं होता है किसी iPhone को हैक कर लेना। और जब भी अपडेट आता है उस पर साफ-साफ लिखा होता है कि इस अपडेट करने, इस अपडेट को आपको करना चाहिए, इससे आपकी प्राइवेसी और भी सही हो जाएगी। तो यहाँ पे सिक्योरिटी को लेकर के बहुत ज़्यादा जो है एप्पल ध्यान रखता है, इसलिए अपडेट जो है देता रहता है। दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं, एप्पल अपने पाँच साल तक अपने iPhone को अपडेट इसलिए देता है, कोई और कंपनी मुझे लगता है नहीं देती है। गूगल प्लस, गूगल पिक्सल अपने फ़ोन को देता था, उसके बाद और कोई कंपनी नहीं है जो पाँच साल तक अपडेट दे। वो इसलिए, एक तो पहली बात ये है कि अगर iPhone ने कोई iPhone अभी लॉन्च हुआ है 2022 में, तो 2027 तक तो उसको अपडेट आराम से मिलते रहेंगे। तब जो 2027 तक अपडेट मिलते रहेंगे तो जो कस्टमर होते हैं सोचते हैं यार अभी ख़रीद लेंगे तो कम से कम चार पाँच साल तक तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, प्राइवेसी को लेकर के अपडेट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी पाँच साल तक। तो यहाँ पे कस्टमर बहुत खुश रहते हैं इस चीज़ से कि पाँच साल तक एप्पल अपने iPhone को अपडेट देता रहता है। इससे कस्टमर भी बढ़ते हैं और बहुत ज़्यादा बढ़ते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं iPhone 11 I think 2019 में आया था सितंबर में, और अभी तक बिका है, यानी 2022 चल रहा है और अभी तक iPhone 11 बहुत ज़्यादा बिक रहा है, क्योंकि इसमें अपडेट तो अभी और आएंगे 24 तक, अभी दो साल तक हो सकता है और अपडेट दे।
तो यहाँ पे मेन चीज़ मुझे ये लगती है कि एप्पल अपने कस्टमर को खुश रखना चाहता है और अपने कस्टमर की जो प्राइवेसी है, उसका जो डाटा है, उसको सिक्योर रखना चाहता है। और ये बहुत ही अच्छी बात है, उन लोगों को बिल्कुल दुखी नहीं होना चाहिए। दुखी इसलिए हो जाते हैं काफ़ी लोग क्योंकि उनके पास इंटरनेट नहीं होता है और इसके जो अपडेट होते हैं वो कोई कोई कभी कभी जो है दो जी बी, ढाई जी बी, तीन तीन जी बी तक चले जाते हैं। जैसे अभी जून में iOS 16 का बीटा प्रोफाइल जो है रिलीज़ होगा तो वो अपडेट कम से कम पाँच सात जी बी का होगा। तो पाँच सात जी बी जिसके पास वाईफाई होगा तभी तो ठीक है, और इतना मोबाइल डाटा तो कराता नहीं रिचार्ज कोई। तो यहाँ पे इसीलिए उन लोगों को दिक्कत होती है कि हर दो महीने में क्यों अपडेट देता है। और हर दो महीने में अपडेट मिलना भी सही है क्योंकि आपकी जो है प्राइवेसी के साथ कोई छेड़छाड़ ना हो, आपका डाटा सिक्योर रहे। तो यही दो मुझे इंपॉर्टेंट बातें लगती हैं, इसीलिए एप्पल अपने iPhone को इतने ज़्यादा अपडेट देता है। आपका क्या कहना है नीचे कमेंट करके बता दीजिए। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब आपको इस चैनल पर iPhone की जो सेल आती रहती है अमेज़न फ्लिपकार्ट पे, उनसे रिलेटेड भी वीडियो मिलती रहती होगी। क्योंकि आप, आप में से कई लोग ऐसे हैं जो iPhone ख़रीदना चाहते हैं, कई लोगों के पास एंड्रॉयड फ़ोन है, कईयों के पास सिक्स है, क्योंकि इसमें जून के बाद अपडेट मिलेंगे नहीं, तो कोई iPhone नया खरीदने का प्लान कर रहे होगे तो आपको सही चीज़ और पता चल जाएगी इसी चैनल पर। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नए और अच्छे video में, तब तक के लिए बाय बाय।